PM Vishwakarma yojana जो है भारत सरकार द्वारा एक चलाई जाने वाली योजना है, जिसके अंतर्गत दोस्तों जितने भी बेरोजगार युवा और युवतियां हैं उसके लिए एक ये योजना चलाई जा रही है, जिसके अंतर्गत दोस्तों आपको जो है इसमें पंद्रह दिन का आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा और ट्रेनिंग के साथ साथ एक सर्टिफिकेट प्रदान की जाएगी आपको। वो भी दोस्तों ट्रेनिंग जो है पाँच से पंद्रह दिन के होगा। ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद दोस्तों आपको टूल किट खरीदने के लिए पंद्रह हज़ार रुपया दिया जाएगा। उसके साथ साथ दोस्तों आपको जो है ये लोन भी प्रोवाइड की जा रही है, जिसके तहत दोस्तों आप बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए भारत सरकार जो है इसके लिए तीन लाख तक का लोन प्रोवाइड की जा रही है, जिसमें दोस्तों आपको जो है इसमें लोन सालाना भरना पड़ेगा। साथ साथ दोस्तों आपको जो है किन किन कामगारों को इसमें मिलेगा, जिसका लिस्ट दोस्तों मैं इसमें आपको दे दूंगा, जो इन इन व्यक्तियों को जो है इस प्रकार ऑनलाइन कर सकते हैं। थोड़ा बहुत एग्जाम्पल के तौर पर मैं बता देता हूँ, जैसे राजमिस्त्री हो गया, मोची हो गया, वाला हो गया, चटाई बनाने वाला हो गया, मजदूर हो गए, दर्जी हो गए, इसमें जो है अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए दोस्तों दस्तावेज जो आपको लगेगा, पहला जो दोस्तों आपको जो है आधार कार्ड चाहिए। आधार कार्ड में मोबाइल नंबर जुड़ा होना चाहिए। उसके साथ साथ दोस्तों इसमें जो है पैन कार्ड रहना है। पैन कार्ड एडिशनल है, आप डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं, लेकिन डाल देंगे तो अच्छा रहेगा। और राशन कार्ड होना आवश्यक है। अगर राशन कार्ड आपके पास नहीं है तब पर भी हो जाएगा। उसके साथ साथ दोस्तों आपको बैंक के पासबुक होना ज़रूरी है। आप इसको ऑनलाइन कैसे करना है इस प्रक्रिया को जानेंगे। तो अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, गूगल क्रोम ओपन कर लेना है। तो मैं अपना गूगल क्रोम ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सर्च करना है सी एस सी। दूसरे नंबर पर आएगा सी एस सी लॉगिन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों मिलेगा digital connect C S C, first number वाले ऑप्शन पे आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। तो आपका जो सी एस सी I D होगा उसमें आप लॉगिन हो जाएंगे। तो मैं इसमें जो मेरा सी एस सी I D है उस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अगर इससे पहले आप लॉगिन नहीं किए होंगे तो दोस्तों आपको यूज़र आईडी पासवर्ड मांगेगा। अगर लॉगिन कर लिए होंगे तो आपको नहीं मांगेगा, डायरेक्ट इसमें आप लॉगिन हो जाएंगे। जैसे कि मैं लॉगिन हो गया हूँ। उसके बाद दोस्तों सर्च वाले ऑप्शन पे आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। यहाँ पे लिखना है पीएम विश्वकर्मा। जैसे लिखेंगे फर्स्ट नंबर पे आएगा पीएम विश्वकर्मा, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे दूसरे पेज पे ये रीडायरेक्ट कर देगा, इस प्रकार से खुल के आ जाएगा आपके पास। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे साइड में मिलेगा लॉगिन। उसके बाद दोस्तों मिलेगा यहाँ पे सीएससी, और सीएससी रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। जैसे इस पे क्लिक कर देंगे दोस्तों आपको थोड़ा बर्फिंग करेगा। अब ये अब दूसरा पेज पे रीडायरेक्ट करके ले जाएगा। जैसे कि दोस्तों ये लेके आ गया, आप देख सकते हैं।
तो इस प्रकार से आप आ जाएंगे। उसके बाद दोस्तों पूछ रहा है कि क्या आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय है या आपके कोई फैमिली है, तो अगर आपके गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो आप नहीं कर सकते, नो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है अगर नहीं है तो। उसके बाद दोस्तों बोल रहा है कि पीएमजीबी से आप लोन लिए हैं, अगर नहीं लिए हैं तो नो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आधार नंबर और यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे मोबाइल नंबर, दूसरे नंबर पे आधार नंबर, उसके बाद कैप्चर फिल कर देना है। तो मैं इसमें कैप्चर फिल कर देता हूँ फटाफट। उसके बाद जो भी इसका टर्म्स एंड कंडीशन है एक्सेप्ट कर लेना है, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो मैं इस पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही कर देंगे दोस्तों आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर जुड़ा होगा उस पर दोस्तों एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को इसमें क्या करना है आपको फिल कर देना है। तो मैं इसमें आपको फिल कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों नीचे में मिलेगा आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन, तो आपको इसमें क्या करना है नीचे वाले कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे से इस पर क्लिक करेंगे आपके दूसरे जो है आधार कार्ड वाले ऑप्शन पे ले जाएगा। उसके बाद दोस्तों इस पर आपको क्लिक करना है बायोमेट्रिक, ठीक है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपको क्या करना है बायोमेट्रिक में जो भी मंत्रा हो या फिर दोस्तों मोर्फो हो उसमें आप लाइट जलेगा और कस्टमर को अंगूठा देने के लिए बोलेंगे, उसमें अंगूठा देगा। जैसे ही अंगूठा दे देगा तो वो सक्सेसफुली बर्फिंग करने लगेगा और पेज में ले जाएगा। उसके बाद दोस्तों फर्स्ट नंबर पे ही मिलेगा पर्सनल डिटेल। आपको यहाँ पे पर्सनल डिटेल ऑलरेडी फिल रहेगा जो आपके आधार कार्ड पर रहेगा, तो मेरा इसमें ऑलरेडी फिल हुआ है। उसके बाद दोस्तों आपको मैरिड स्टेटस सेलेक्ट करना है, मैरिड है या अनमैरिड है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जनरल ऑलरेडी सेलेक्ट रहेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कैटेगरी सेलेक्ट करना है, बीसी है, ओबीसी है, एससी एसटी। उसके बाद दोस्तों दिव्यांग पूछ रहा है, आप है तो यस करेंगे, नहीं तो नो वाले ऑप्शन पे टिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों दिव्यांग, उसके बाद दोस्तों आप जो पूछ रहा है do you are you doing business in same district, same district में अगर बिजनेस करना चाहते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो ऐसे ही छोड़ देंगे। माइनॉरिटी पूछ रहा है कि आप माइनॉरिटी है या नहीं, अगर है मतलब छोटा जाति का होता है माइनॉरिटी, अगर है तो यस करेंगे, नहीं तो अगर है तो इसमें सेलेक्ट करेंगे, नहीं तो ऐसे ही छोड़ देंगे, ठीक है। अब आपको आना पड़ेगा यहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल, ठीक है, इसमें आपको पहले ऑलरेडी नंबर फिल रहेगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपका जो है आधार नंबर भी ऑलरेडी फिल रहेगा। आपको एडिशनल जो है यहाँ पे मोबाइल नंबर ऑलरेडी फिल रहेगा, आधार नंबर उसके पूछ पूछेगा दोस्तों आपको तो PAN card, PAN card number अगर है तो डाल सकते हैं, नहीं तो दोस्तों ऑप्शनल है, उसको भी आप छोड़ सकते हैं। तो मेरे केस में जो यहाँ पे पैन कार्ड नंबर है तो हम इसमें पैन कार्ड नंबर फटाफट डायल कर देंगे, जो भी मेरा पैन कार्ड नंबर है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे आना है। नीचे में आपको क्या करना है, यहाँ पे फैमिली डिटेल देखना है। फैमिली डिटेल में दोस्तों आपको इन, इन सभी का नाम आ जाएगा, जो भी जिस जिसका नाम रहेगा इसमें आपको शो हो जाएगा। तो जिसका अगर नाम काटना चाहते हैं तो डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, उसका नाम दोस्तों कट जाएगा। अगर जोड़ना चाहते हैं तो ऐड वाले रो पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे उसका नाम देंगे, यहाँ पे क्या रिलेशन है, यहाँ पे आधार नंबर डालेंगे। और अगर नहीं चाहते हैं तो डिलीट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके उसको डिलीट कर सकते हैं। एड्रेस जो आधार कार्ड पे वो सही सेम एड्रेस है, तो इस सेम करंट एड्रेस सेम है तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। और पूछ रहा है कि आप ग्राम पंचायत के अंदर आते हैं तो यस करेंगे, नो नहीं आते तो नो वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगर आते हैं तो यहाँ पे अपना ब्लॉक सेलेक्ट करना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पूछ रहा है अगर ग्रामीण क्षेत्र तो पंचायत होगा, पंचायत का नाम यहाँ पे सेलेक्ट करने को बोलेगा तो आप पंचायत अपना सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद पूछ रहा है प्रोफेशन ट्रेड डिटेल्स, ठीक है। अब इसमें से आप क्या है, दर्जी है, राजमिस्त्री है या टेलर है, क्या है वो आपको क्या करना है, इसमें सेलेक्ट कर लेना है। तो इन केस में दोस्तों जो है यहाँ पे टेलर है ये, तो मैं इसमें टेलर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों पूछ रहा है सब ट्रेड्स, तो ये वाले ऑप्शन पर आपको नहीं मिलेगा कुछ, तो इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद ये टर्म्स एंड कंडीशन रहेगा, तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्या करना है, एक्सेप्ट कर लेना है। उसके बाद सेम एड्रेस पर चाहते हैं तो सेम एड्रेस, आधार वाला एड्रेस सेम मतलब सही है तो उस वाले ऑप्शन पर रहने देना है। उसके बाद सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट कर लेना है। तो इस वाले ऑप्शन पर करने के बाद दोस्तों हम नेक्स्ट कर लेते हैं। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे क्रेडिट सपोर्ट, उसके बाद दोस्तों बैंक डिटेल आता है, तो इसमें जो भी बैंक है आपका वो सेलेक्ट कर लेना है। तो हम लोगों का जो बैंक है वो सेलेक्ट करें। इसमें दोस्तों आपका अपना I F S C code डाल देना है, तो इसमें जो I F S C code है वो डाल देते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अपना जो I F S C code है अच्छे से फिल करना है, ताकि दोस्तों बाद में कोई दिक्कत ना हो कि क्योंकि इसमें दोस्तों पाँच लाख तक का लोन दिया जाता है, तो लोन लेने में कोई दिक्कत ना हो, इसलिए अपना I F S C code और अकाउंट नंबर अच्छा से फिल करना है। तो मैं अपना अकाउंट नंबर जो है I F S C code fill कर देता हूँ। फिल करने के बाद दोस्तों सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपका जो भी ब्रांच रहेगा आपको साइड में देखने को मिल जाएगा। तो जो भी मेरा ब्रांच है वो साइड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, वो उसको मिल जाएगा, वो सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं इसमें फटाफट क्लिक करके सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों जो भी आपका अकाउंट नंबर है इसमें अपना अकाउंट नंबर डाल देना है। तो मैं इसमें फटाफट अकाउंट नंबर डाल देता हूँ, कंफर्म अकाउंट नंबर भी डाल दिए। अगर आप क्रेडिट सपोर्ट लेना चाहते हैं तो आप इस यस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्रेडिट सपोर्ट मतलब आप अगर लोन लेना चाहते हैं तो यस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, नहीं लेना चाहते हैं तो छोड़ देंगे। मैं भी लेटर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके तो उसको आपको छोड़ देना है। अगर लेना चाहेंगे तो दोस्तों आपको जो है यहाँ पे पाँच परसेंट इंटरेस्ट के दर पर अठारह मंथ के लिए आपको जो है लोन मिलेगा। पहले एक लाख दिया जाएगा, उसके बाद अगर वो चुका देते हैं तब दो लाख रुपये आपको प्रोवाइड की जाएगी। टोटल आपको तीन लाख रुपया दिया जाएगा। अगर डिजिटल इन्वेस्ट अगर डिजिटल इन्वेंशन डिटेल चाहिए तो यस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, नहीं तो छोड़ देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट कर लेना है।
जैसे नेक्स्ट कर लेंगे दोस्तों, यहाँ पे स्किल ट्रेनिंग आपको बताएगा कि बेसिक डे ट्रेनिंग होगा, एडवांस डे पंद्रह दिन के लिए ट्रेनिंग होगा। बेसिक आप पाँच दिन के लिए कर सकते हैं और एडवांस पंद्रह दिन के लिए कर सकते हैं। उसके बाद मार्केटिंग सपोर्ट आपको सरकार से किस चीज़ का ट्रेनिंग चाहिए, इसमें आपको दोस्तों सेलेक्ट कर लेना है। तो हम जो इसमें सेलेक्ट कर लेंगे दोस्तों, मुझे जो है ई कॉमर्स सर्विस जो है, मतलब ऑनलाइन सामान जो बेचते हैं, ये भी मुझे सर्विस चाहिए और क्वालिटी चाहिए। तो इसमें हम दोस्तों जो जो हमको चाहिए कस्ट-, कस्टमर से पूछ लेना है कि आपको क्या-क्या सपोर्ट चाहिए, वो उस उसमें आपको क्या करना है, टिक कर देना है। तो इसमें हम जो जो क्रेडिट सपोर्ट चाहिए वो इस उसको हम क्या करते हैं, टिक कर लेते हैं। ब्रांड बिल्डिंग चाहिए, लॉजिस्टिक सपोर्ट चाहिए हमें और क्वालिटी सर्टिफिकेशन रिक्वायर्ड चाहिए। तो हमको जो जो चाहिए हम उसमें टिक कर लेते हैं। आपको भी उससे पूछ लेना है, बता देना है एक बार। तो उसके बाद दोस्तों ई कॉमर्स में हम चाहेंगे तो कर सकते हैं, नहीं तो अगर पढ़ी लिखी है तो कर देना, नहीं तो सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। तो मैं फिर इसमें नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको जैसे ही क्लिक कर देंगे तो आपको फाइनल सबमिट पर ले जाएगा, डिसमिलर आएगा, उसको आपको क्या करना है, पढ़ लेना है। उसके बाद I agree वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, उसके टर्म्स एंड कंडीशन होगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। दोस्तों ये जो है आपको अच्छा से पढ़ लेना है, नहीं पढ़ेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। एक्सेप्ट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, डायरेक्ट सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। तो इसमें हम सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। जैसे क्लिक कर देंगे सबमिट वाले ऑप्शन पे, थोड़ा देर ये घूमेगा। उसके बाद दोस्तों इसका एप्लीकेशन जो है सबमिटेड हो जाएगा। एक एप्लीकेशन नंबर आपको मिलेगा, उसको दोस्तों आपको क्या करना है, कस्टमर को प्रिंट कर देना है। उसके मोबाइल पे भी एक मैसेज गया होगा, ये जो मिला होगा। उसके बाद दोस्तों प्रिंट करने के बाद आपको इसको कैंसिल कर देना है, डन ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको जो है तीन चार पेज का एक फिर से एक पीडीएफ मिलेगा आपको, वो पीडीएफ आप फिर से इसको डाउनलोड करना है। तो डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, जैसे इस पर क्लिक करेंगे ये तीन चार पेज का आएगा आपके पास। ये भी आपको जो है क्या करना है, कस्टमर को प्रिंट करके दे देना है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।